हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे english Word Dodge की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Dodge की Hindi में मतलब है चकमा, धोखा, ढकोसला। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस Word की Hindi में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, remember that a help you to dodge a ball. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है याद रखें कि ए आपको गेंद को चकमा देने में मदद करता है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। When he whip fire balls at you dodge them. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है जब वो आप पर आग के गोले दागे तो उन्हें चकमा दे। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। This dealership also offers Chrysler and Dodge models. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है यह डीलरशिप क्रिसलर और Dodge मॉडल भी पेश करती है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। You pulse will increase when you get scared, dodge और सी ए ट्रैप। इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है जब आप डरेंगे, चकमा देंगे या कोई जाल देखेंगे तो आपकी नाड़ी बढ़ जाएगी। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Dodge की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी english Word Hindi में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।